प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के बारे में। सो, 1972 के अंदर United Nations Conference on Environment was held in Stockholm Sweden. तो स्वीडन के अंदर स्टॉकहोम में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, एक मीटिंग हुई थी, एक ग्लोबल कॉन्फ्रेंस थी जिसमें कि 113 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया था। सो डिफरेंट कंट्रीज़ के जो लीडर्स थे वो वहाँ पर गए थे एंड ये ग्लोबल कॉन्फ्रेंस हुई थी। एंड सभी जो डिफरेंट कंट्रीज़ है, डिफरेंट नेशंस हैं, उनको कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, उनको कुछ ड्यूटीज़ दी गई टू प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट। और यहीं पे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम भी लॉन्च हुआ था। एंड इसी को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो भी वहाँ पे डिसीजंस लिए गए थे उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए इंडिया के अंदर भी एक एक्ट लाया गया, that was the Environment Protection Act 1986। So ये जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 है, it was passed under the article 253। अब ये आर्टिकल 253 क्या कहता है कि यदि किसी भी कंट्री के साथ में हमारा देश यानी कि जो इंडिया है कोई भी संधि करता है तो जो भारत सरकार है वो बिना किसी राज्य की अनुमति के बिना हमारी जो गवर्नमेंट है वो क्या कर सकती है, पूरा जो हमारा नेशन है, पूरा जो भारत है उसमें या फिर किसी भी इंडिया के पार्ट में कानून को बना सकती है फॉर, ठीक है, तो या तो पूरे नेशन में या फिर किसी भी पार्ट में कानून को बना सकती है हमारी government to fulfil the international agreements जो भी हुए हैं। सो, यहाँ जो ये एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो था वो किस लिए इम्प्लीमेंट किया गया कि जो भी हमारी स्टॉकहोम में वहाँ पे जो भी हमारी ग्लोबल कॉन्फ्रेंस हुई थी तो वहाँ पे जो भी डिसीजंस लिए गए थे उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए ये जो लॉ था वो पास किया गया। The Bhopal gas tragedy. So Bhopal जो है वो मध्य प्रदेश के अंदर है एंड वहाँ पर क्या हुआ, 2 दिसंबर 1984 के अंदर एक मैसिव गैस लीक हुई, एक गैस ट्रेजेडी हुई and it is believed to be one of the most dangerous industrial disaster in the world. इसको वर्स्ट इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट बोला जाता है इन द हिस्ट्री। सो यहाँ पर क्या था कि जो भोपाल है वहाँ पे एक कंपनी थी जो कि थी यूनियन कार्बाइड कंपनी। ये जो कंपनी थी उसका इंसेक्टिसाइड बनाने का वहाँ पे प्लांट था। तो ये इंसेक्टिसाइड बनाने के लिए एक मिथाइल एम आई सी का यूज़ होता था, मिथाइल आइसोसाइनेट। अब ये जो गैस थी वो बहुत ज़्यादा टॉक्सिक गैस थी। तो वहाँ पे क्या हुआ कि लैक ऑफ मैनेजमेंट की वजह से या कुछ नेग्लिजेंस की वजह से, वर्कर्स की नेग्लिजेंस की वजह से जो वहाँ पे सिलेंडर थे, जो टैंक थे गैस के, उसमें से क्या हुआ कि ये एम आई सी जो है मतलब प्रेशर बढ़ गया उस टैंक के अंदर जहाँ पे ये गैस स्टोर्ड रहती थी। तो उस टैंक में प्रेशर बढ़ने की वजह से कुछ ऐसा हुआ कि जो मिथाइल आइसोसाइनेट गैस थी वो लीक हो गई। अब जब वो लीक हुई तो वो पूरे धीरे धीरे जो है पूरे भोपाल में फैल गई। रात के टाइम का ये इंसिडेंट था, बारह एक बजे सी। तो वो जो है पूरे शहर में धीरे धीरे फैल गई। तो जो लोग सो रहे थे वो सोते सोते ही मर गए। एंड जो लोग कुछ वॉमिट करना उन्होंने शुरू कर दिया, लोगों ने घरों से बाहर निकलना शुरू कर दिया एंड वो सड़कों पे भाग रहे थे इधर उधर, उनको नहीं पता था कि क्या हो रहा है। लेकिन वो क्या हो रहा था कि कुछ लोगों को आँखों में जलन महसूस हो रही थी and that was due to the leak of this toxic gas. And around twenty thousand लोग जो थे वो मर गए थे। अगली सुबह सड़कों पे लाशें पड़ी हुई थी एंड जो एनिमल्स थे वो भी मर चुके थे। एंड जो ज़िंदा भी बचे थे लोग उनको भी वो या तो ब्लाइंड हो गए, किसी को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स आ गई, किसी को जेनेटिक इश्यूज आ गई, किसी की जो लंग फंक्शनिंग है वो रिड्यूस हो गई। सो जो ज़िंदा भी बचे थे उनकी जो बॉडी है वो भी प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं रही उसकी भी। सो अराउंड सिक्स लाख पीपल जो थे यहाँ पर अफेक्ट हुए से हुए थे। सो that was कि भाई जो भोपाल गैस ट्रेजेडी है इसलिए इसको इतना ज़्यादा जो है worst industrial accident in the history माना जाता है। तो ये जब हुआ, ये जो एक्सीडेंट हुआ तो उसके बाद जो इंडियन गवर्नमेंट है उसको मतलब उन्होंने जो है ये हो गया कि यार अब तो जो है एनवायरनमेंट के लिए कुछ ना कुछ हमें एक्ट जो है पास करना पड़ेगा। सो, इस ये भी एक रीज़न था जिसकी वजह से ये एक्ट जो है उसको लागू किया गया, उसको पास किया गया। सो, ये जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है that was passed in March 1986 and it was come in force on the 19 November 1986। तो पास कब हुआ? मार्च में पास हुआ 1986 में, और लागू कब से हुआ? 19 नवंबर से 1986। तो अब इसकी बात करते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या थे इस एक्ट के। So the first one is to prevent the environment pollution. जो भी एयर वाटर सॉइल पोल्यूशन जो था उसको प्रिवेंट करना एक इसका ऑब्जेक्टिव था। To provide protection and improvement of environment and जो भी लाइक अलग-अलग जो हमारे पार्ट्स हैं कंट्री में वहाँ पे अलग-अलग एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं, जैसे जहाँ पे रिवर्स हैं तो वहाँ पे वाटर पोल्यूशन होगा, कहीं पे एयर पोल्यूशन ज़्यादा होगा, तो अलग-अलग जगह पे जो है डिफरेंट एनवायरमेंटल प्रॉब्लम है तो उसको डिफरेंटली टैकल करना। To coordinate the activities of various regulatory agencies, उनकी एक्टिविटीज़ को रेगुलेट करना और एनवायरनमेंट ऑफिसर्स को अपॉइंट करना जो कि एनवायरनमेंट जो पोल्यूशंस है उसको चेक कर सके कि कहाँ पे किस एरिया में कितना एयर पोल्यूशन है, वाटर पोल्यूशन है।
सो उसको चेक कर सके। And to ensure the sustainable development को इंश्योर करना, it was also the objective. Sustainable development क्या होती है कि जो हमारी आज की जनरेशन है उसकी भी नीड्स जो है उनकी भी नीड्स को हम पूरा कर सकें और जो फ्यूचर जनरेशन की नीड्स हैं उनकी नीड्स के साथ भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। तो हमें रिसोर्सेज को जो है वो वाइजली यूज़ करना है और जो एनवायरनमेंट को हार्म कर रहे हैं लोग उनको जो है पनिश करना। मान लीजिए कोई इंडस्ट्री है वो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन क्रिएट कर रही है, बहुत ज़्यादा उसकी चिमनी में से धुआँ निकल रहा है जो कि स्टैंडर्ड्स से भी ज़्यादा है। एक स्टैंडर्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स होता है ना कि उसके ऊपर नहीं जाना चाहिए, नहीं तो वो सिवियर माना जाता है एयर का क्वालिटी इतना ज़्यादा गंदा कर रहे हैं तो उनको पनिश करना। सो मेजर जो इसका एम था that was to protect and improve the environment. So what are the features of the Environmental Protection Act 1986? सबसे पहला है कि यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दी गई कि वो क्या कर सके, जो भी मेजर्स है for protecting the quality of environment वो ले सके। तो सारी पावर जो थी वो किसके हाथ में दी गई, सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में दी गई। एंड वही क्या करेंगे, कंट्रोल करेंगे, कोऑर्डिनेट करेंगे एक्शन ऑफ डिफरेंट अथॉरिटीज़ जो ऑफिसर्स हैं। एंड एक प्लान बनाया जाएगा और उसको किस तरीके से एग्जीक्यूट करना है nation wide for prevention, control and abatement of the environmental pollution. Prevention यानी कि ताकि जो है फ्यूचर में पोल्यूशन ना हो, हुआ नहीं है और हो भी ना, उसको बोलते हैं प्रिवेंशन, कि पोल्यूशन जो है वो ना हो, इसके लिए हम क्या मेजर्स ले सकते हैं, दैट इज़ प्रिवेंशन। कंट्रोल मतलब पोल्यूशन हो चुका है एक जगह पे, उसको अब कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल कोई इंडस्ट्री है वो अपना जो है जो वेस्ट इफ्लुएंट है उसको डायरेक्टली वाटर बॉडी में डंप कर रही है जिससे वाटर पोल्यूशन हो रहा है, तो वो इंडस्ट्री क्या कर सकती है, उसको बोला जा सकता है कि आप अपने इफ्लुएंट को पहले ट्रीट करें और उसके बाद ट्रीट करने के बाद जब वो लेस टॉक्सिक हो जाए तब उसको जो है डंप करा जाए। या फिर जो इंडस्ट्री है उसकी चिमनी में से धुआं निकल रहा है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल गैसेस निकल रही हैं, तो उसको हम बोल सकते हैं कि आप जो है अपनी चिमनी में फ़िल्टर्स लगाइए या कुछ करिए जिसकी वजह से जो लेस टॉक्सिक गैसेस जो है बाहर निकलें। दैट इज़ कंट्रोल, कि जो पोल्यूशन हो रहा है उसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। देन अबेटमेंट का मतलब है कि जो चीज़ हो चुकी है एंड उसे ख़त्म करने के लिए हम वो कैसे ख़त्म होगी। सो, कोई चीज़ हो चुकी है तो उसको हम क्या कर सकते हैं, कैसे ख़त्म कर सकते हैं, दैट इज़ अबेटमेंट।
Now next is lay down the standards for discharge of environmental pollutants. तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसको ये पावर दी गई कि वो एक स्टैंडर्ड सेट करें कि ये जो स्टैंडर्ड है कि आप इतना जो है डिस्चार्ज कर सकते हो एनवायरनमेंट पोल्यूटेंट्स का। एक जैसे एनवायरनमेंट में जैसे वाटर की भी है, वाटर में भी जो इंडस्ट्री वाटर को पोल्यूट कर रही है तो वाटर को भी उसमें ना एक लिमिट होती है कि बीओडी का लिमिट ये होना चाहिए, टीडीएस इतना होना चाहिए, उससे स्टैंडर्ड से ऊपर अगर जाता है तो उनको जो है फ़ाइन भरना पड़ेगा जो भी इंडस्ट्री डिस्चार्ज कर रही है एनवायरनमेंट पोल्यूटेंट्स को। फिर है कि establishment of the labs, labs को जो है एस्टेब्लिश करना, लैब्स को बनाना जहाँ पे कि जो सैंपल है उसका टेस्टिंग हो सके। मान लो कोई एक जगह है वहाँ पे पोल्यूशन हो रखा है, वाटर पोल्यूशन हो रखा है या लैंड सॉइल पोल्यूशन हो रखा है, तो वहाँ से सॉइल का सैंपल या फिर वाटर का सैंपल जो है कलेक्ट किया जाएगा एंड उसको लैब्स में ले जाया जाएगा एंड वहाँ पे फिर चेक किया जाएगा कि क्या इसके पीछे का रीज़न है और टाइप ऑफ पोल्यूशन क्या है, लेवल ऑफ पोल्यूशन क्या है, उस सैंपल की टेस्टिंग की जा सके लैब में। तो इसलिए लैब्स को इस्टेब्लिश करना। देन है कि गवर्नमेंट एनालिस्ट को अपॉइंट करना, वो क्या करेंगे, जो भी सैंपल है उसको एनालाइज करेंगे एंड उनको लैब तक भेजेंगे। Lay down the standard for quality of environment, ठीक है कि एयर क्वालिटी का इतना स्टैंडर्ड होना चाहिए, वाटर क्वालिटी का इतना स्टैंडर्ड होना चाहिए, वो भी जो है सेट करना था गवर्नमेंट को। फिर है कि restrict area in which any industry operations may not be carried out. कुछ ऐसे रीजन होने चाहिए कि जहाँ पे इंडस्ट्रियल चीज़ें ना हो, ठीक है, जैसे जो एग्रीकल्चरल लैंड है और एक बैरन लैंड है, तो एग्रीकल्चरल लैंड का यूज़ ना करके, मतलब जो फर्टाइल लैंड है वहाँ पे आप इंडस्ट्रीज़ ना बनाएं, उसकी जगह बैरन लैंड पे इंडस्ट्रीज़ बनाएं तो वो कितना अच्छा रहेगा। Next is lay down the safeguards for prevention of accidents. जैसे ये भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई तो यहाँ पे क्या था कि नेग्लिजेंस थी वर्कर्स की या फिर जो भी मैनेजमेंट की नेग्लिजेंस थी जिसकी वजह से ऐसे एक्सीडेंट्स होते हैं, तो उसको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है, तो उसके लिए भी जो है मेजर्स लेने हैं। So to lay down the procedure and safeguard for handling the hazardous substances, तो जो भी हैजर्डियस सब्सटेंसेस हैं उनको हम कैसे जो है हैंडलिंग करें। Constitute an authority for exercising the power. EPA ने क्या क्या एस्टैब्लिश करना था, the control pollution, central control pollution control board and state pollution control board को एस्टैब्लिश किया गया to implement this act that is environmental protection act. अब ये जो हमारे पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स थे ये क्या करते हैं, एक स्टैंडर्ड सेट करते हैं, किसी भी इंडस्ट्री को लाइसेंस करते हैं एंड ऑल्सो पेनल्टी को इम्पोज करते हैं।
जैसे जो हमारे पास बी पी सी एल है, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, जो कि एक पी एस यू है, तो उसको अराउंड टू करोड़ का जो है पेनल्टी लगी थी क्योंकि उन्होंने वेपर रिकवरी सिस्टम इंस्टॉल नहीं करा हुआ था। ऐसे यूपी के अंदर एक टेक्स टेक्सटाइल इंडस्ट्री थी, अमीलिया टेक्सटाइल इंडस्ट्री, उसको टेन लाख पर मंथ का ऐसा फ़ाइन लगा था क्योंकि वो अनट्रीटेड इफ्लुएंट जो है वो डिस्चार्ज कर रहे थे पानी के अंदर। सो, इस तरीके से जो भी इंडस्ट्री अगर क्या कर रही है, पोल्यूशन कॉज कर रही है अबव द स्टैंडर्ड लेवल, तो उसके ऊपर पेनल्टी को इम्पोज किया जाता है, फ़ाइन उनको देना पड़ता है। कई बार तो जो कंपनीज़ हैं उनको बंद भी कर दिया जाता है बाय the government. अब कुछ हमारे पास में ड्रॉबैक्स भी है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के। The first is it is highly centralised act, यानी कि जो पावर है वो किसके पास है, सारी की सारी जो हमारे पास पावर है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दे रखी है। एंड इतनी हमारी बड़ी कंट्री है, बहुत बड़ा हमारा नेशन है और सारी की सारी पावर एक ही बॉडी को दे रखी है, तो इससे प्रॉब्लम हो सकती है। मतलब बेचारी एक ही सेंट्रल बॉडी को सारा का सारा कंट्री को संभालना है, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि देखो इतनी सारी स्टेट्स हैं और इतने सारे एनवायरनमेंट रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं, इतनी सारी इंडस्ट्रीज़ खुलती हैं, बाकी प्रोजेक्ट्स खुलते हैं, जैसे कोई डैम बनाना है, कोई भी आपको थर्मल पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है, कोई भी छोटी मोटी इंडस्ट्री खोलनी है, तो उसके लिए क्या करते हैं कि हर एक को, हर एक प्रोजेक्ट खोलने से पहले हमें गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है। तो इतने सारे प्रोजेक्ट्स आते हैं और एक ही हमारे पास सेंट्रल बॉडी है, तो इससे क्या होगा कि उसके ऊपर बर्डन आएगा एंड डिसीजन मेकिंग में जो है डिले होगा। Lack of flexibility in implementation of act will be there and there will be delay in the decision. So इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, डिसेंट्रलाइजेशन होनी चाहिए, पावर जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को भी मिलनी चाहिए। Second is the lack of public participation. E P A has not mentioned the public participation in implementation of the act. So government की साइड से पब्लिक को फोर्स नहीं किया जाता कि आपको एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है। जैसे आप देख लीजिए कि हमारे पास में किसी को फोर्स नहीं किया जाएगा, कोई आप चलते फिरते कहीं पे बॉटल फेंक दिया आपने रास्ते में तो आपको कोई पेनल्टी, कोई फ़ाइन थोड़ी देना पड़ता है। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहे किया जा रहा है, पब्लिक की अपनी मर्ज़ी है, जिसको करना है करो, जिसको नहीं करना मत करो। जैसे इंदौर जो है वो बहुत ज़्यादा क्लीन सिटी है क्योंकि वहाँ के लोग खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी मानते हैं फॉर द क्लीनिनेस। सो ये चीज़ है।
Now the next is EPA does not cover all the forms of pollution. सारे के सारे जो पोल्यूशन है वो यहाँ पे कवर नहीं होते हैं, जैसे नॉइज़ पोल्यूशन है, रेडिएशन वेव्स हैं, radiation waves which is also an important cause for deteriorating the environment, तो उसको यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है। बाकी आपका air pollution, water pollution, land pollution को मेंशन किया गया है। सो, सभी फॉर्म ऑफ पोल्यूशन को यहाँ पे कवर नहीं करता है ये act. And this act is not effectively enforced in many parts of the country. मतलब कहीं पे जो है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को इन्फोर्स किया जा रहा है, जैसे कि अगर हम इंदौर की बात करें तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्लीन सिटी है, वहाँ पे तो इन्फॉर्म इन्फोर्समेंट हो रही है, लागू हो रहा है लॉ। लेकिन वहीं अगर हम बिहार की बात करें तो वहाँ पे कितनी गंदी जो है वहाँ पे सिटीज़ होती है, तो वहाँ पे अच्छे से इन्फोर्स नहीं किया जा रहा है। सो दैट इज़ हाउ कि भाई सभी जो डिफरेंट पार्ट्स हैं कंट्री के वहाँ पे इक्वली जो है ये लॉ को इन्फोर्स, इस एक्ट को इन्फोर्स नहीं किया जा रहा है। So these were some drawbacks of EPA. So that's all for today. अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, and if you are new to the channel then please subscribe for more updates. Thank you and have a great day.